नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं यूसुफ अली, आप देख रहे हैं SaifNewsLive। आइए नजर डालते हैं आज की खास खबर पर। दोस्तों, देश भर में खासकर महाराष्ट्र में गणपति उत्सव की इस समय काफ़ी धूम है और लोग गणपति उत्सव में अलग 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 आयोजन प्रयोजन कर रहे हैं। इसी कड़ी में हम यहाँ खड़े हैं वसई के आनंद नगर में, जहाँ वसई गणेश सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडल वसई गण वसईचा गणराया वसईचा गणराजा नाम का सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडल है। ये मंडल, इसकी स्थापना सत्रह साल पहले हुई। बीच में एक पीरियड एक साल कोविड के समय में को छोड़ दिया जाए तो बाकी सोलह सालों से लगातार ये मंडल यहाँ गणपति स्थापना करता है। सार्वजनिक गणपति की स्थापना की जाती है और उसमें अलग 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 तरह के सामाजिक काम किए जाते हैं। आप हमारे पीछे ये बैनर देख सकते हैं। ये बैनर इनका पूरे ग्यारह दिन के कार्यक्रम किस तरह से पहले दिन शुरू होकर आखिरी दिन होगा उसका पूरा कार्यक्रम है। इसमें अलग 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 ग्यारह दिन में जो कार्यक्रम होने उसकी जानकारी है। आज हम जब आए हैं तो आज यहाँ स्पेशली ये आज आरती हुई सुबह सात बजे, ग्यारह बजे से यहाँ पर medical camp, health हेल्थ चेकअप camp शुरू है, जिसमें यहाँ की KGN सोशल वेलफेयर एसोसिएशन वो मदद कर रही है। Sai Sai multi multi speciality hospital है, वो इनको मदद कर रहा है। तो उसके बाद में चार बजे का फिर प्रोग्राम है सनातन धर्म महिला मंडल आयोजन। फिर आठ बजे वापस आरती है रात को, नौ बजे लेडीज़ के लिए महिलाओं के लिए संगीत है और दस बजे मोमबत्ती मोमबत्ती बनाने का ऐसा कंपटीशन है। तो आज के ये कार्यक्रम इस तरह से रोज़ का ये कार्यक्रम यहाँ इन्होंने लगाया हुआ है। सत्रह तारीख को आखिरी दिन है, उस दिन बड़े जल्लोष के साथ गणपति जी का विसर्जन किया जाएगा। तो हम यहाँ मेडिकल हेल्थ_चेकअप_केम्प में आए हैं। अभी इन लोगों से जानकारी लेते हैं, यहाँ के मंडल अध्यक्ष और दूसरे लोग हैं उनसे आपकी मुलाकात करते हैं और कि इस बारे में पूरी जानकारी उन, उनके थ्रू हम आपको देते हैं। आज के लिए अभी के लिए इतना ही। वसई से यूसुफ अली। हाँ भाई, क्या कहेंगे आज आप KGN ने यहाँ इनको मदद की और ये वसईचा गणराजा, इन्होंने आज साई मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल और आपसे तत्वाधान में एक मेडिकल कैंप रखा है, क्या कहना चाहिए?
अस्सलाम वालेकुम। ऐसे प्रोग्राम तो हम काफ़ी कर चुके हैं और करते रहते हैं, समाज सेवा का काम करते रहते हैं। और यहाँ पे मेडिक्लेम जो रखा है, यहाँ पे जो अपना शुगर का है, बीपी का है और कार्डियो है, ये सब रखा गया है। और इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा सौ से डेढ़ सौ आदमी तो यहाँ आ चुके हैं और अभी भी आप देख रहे हैं कि काफ़ी भीड़ है और प्रोग्राम बहुत अच्छी तरीके से हो रहा है।
KGN सोशल वेलफेयर एसोसिएशन का मैं बहुत बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने ये मेडिकल कैंप आयोजित किया है। श्री गणेश सार्वजनिक गणेश मंडल को बहुत सपोर्ट किया है उन्होंने।
और उनसे उम्मीद है कि आगे भी वो और हमें सपोर्ट करते रहे।
साल से आपका ये मंडल है और
सर जी, ये मंडल हमारे सत्रह साल से चल रही है। कोविड के टाइम हमने हमने नहीं रखा था क्योंकि सोशल गैदरिंग पहले ही बोल दिया गया था कि सोशल गैदरिंग अलाउड नहीं है, तो कोविड के टाइम नहीं रखा था, बाद में कंटिन्यू है। और ये KGN वेलफेयर सोशल एसोसिएशन हमको बहुत टाइम पहले से ही हमको सपोर्ट करते आ रहे हैं।
आज आपका मेडिकल हेल्थ चेकअप केम्प, उसके अलावा आपकी क्या क्या एक्टिविटीज होती है?
सोशल एक्टिविटीज़ बहुत सारी रहती है कि मतलब एक तो मेडिकल कैंप हो गया, सर ने हमको आयोजित करके दिया है, फिर बाद में हम आश्रम में डोनेशन करते हैं, सर आते हैं हमारे साथ, बहुत सारा वहाँ पे हम, हम हमने ब्लड टेस्ट रखा था, ब्लड टेस्ट कैंप रखा था, तो बहुत सारे फैसिलिटीज़ सर ने हमको प्रोवाइड करके दी है।
गणेश सार्वजनिक मंडल ये आनंद नगर के ये सोलहवें वर्ष के पदार्पण में हर हर वर्ष के प्रति ये समाज सेवा का कार्य हमारे मंडल के सभी कार्यकर्ता और इनके बदौलत जो हौसला अफजाई हो रही है, और सबसे बड़ा उद्देश्य इन लोगों का है कि सब लोगों को एक साथ मिलजुल कर रहकर समाज की सेवा करने के अलावा एक दूसरे के दुख सुख में साथ रहकर भगवान बापा की प्रार्थना कर कर आरोग्य के हिसाब से आज ये मेडिकल कैंप यहाँ रखा गया है, जिसकी सफलता को देखते हुए आज सौ से ज़्यादा मेंबर अभी तक आ चुके हैं और हम उम्मीद कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में सब लोग आकर इस सेवा का लाभ लेवे। और हम खान साहब, KGN एसोसिएशन, ये हमारे डॉक्टर साहब, सभी का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं और मंडल की तरफ से आप सब लोग को बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं।
तो क्या कहेंगे आज यहाँ पर आप मंडल में शामिल हो रहे हो, क्या कैसा फील हो रहा है?
बहुत अच्छा फील हो रहा है और यहाँ पे जो सांस्कृतिक कार्यक्रम हो रहा है, ज़्यादा करके बच्चे लोग बहुत एंजॉय कर रहे हैं। उसके साथ सब एज के ग्रुप, जैसे बच्चों से बूढ़े तक बहुत एंजॉय कर रहे हैं। और ग्यारह दिन कैसे गए अभी तो पता नहीं चल रहा है, अभी तो बाकी है और अभी पता ही नहीं, मतलब इतना जल्दी जाएंगे गणेश जी ऐसा नहीं लग रहा है। और बहुत मजा किया, बहुत एंजॉय किया और एक कैंप तो बहुत खास था, बहुत बढ़िया। धन्यवाद।
आपने भी अपना मेडिकल चेकअप करवाया?
जी जी, अभी करवाया, नॉर्मल आया हूँ।
राहुल भाई क्या कहेंगे आज KGN ने यहाँ पे मेडिकल कैंप रखा है, क्या कहेंगे?
KGN तो हमेशा अच्छे काम करता है और कितना कैंप हमने लगा चुके हैं और आज हमारे मंडल पे भी KGN ग्रुप की तरफ से हेल्थ चेकअप के लिए रखा गया है। इसके लिए KGN ग्रुप और एज ए मैं भी KGN मेंबर हूँ, KGN से उप, उप सचिव हूँ और हम हमेशा एक दूसरे के हेल्प के द्वारा कहीं भी कैंप लगाना और अच्छे काम के लिए हमेशा खड़ा रहते हैं और तहे दिल से KGN ग्रुप को बहुत बहुत धन्यवाद।
डॉक्टर साहब क्या कहना चाहेंगे इस कैंप के बारे में और क्या डेटा है?
अस्सलामुअलैकुम। सबसे पहले तो मैं शुक्रगुजार हूँ यहाँ के मंडल के, जो मुझे इस काबिल समझा और यहाँ तक साथ रहने के लिए, साथ खड़े होने के लिए मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि मुझे एक इंसान की तरह बिहेव करते हैं, एक, एक इंसान समझते हैं, जो इंसानियत का एक बेस होता है, उस बेस से इस गणेश श्री गणेश सार्वजनिक गणेश महोत्सव मंडल में मैं खड़ा हूँ, जो एक साथ ग्यारह दिन तक खड़े रहते हैं। सुबह शाम जब भी वक्त मिलता है तो एक दूसरे के साथ होते हैं और वो खुशियाँ मिलती है जो लोगों को दिखाई नहीं देता। आवाज़ तो बाहर कुछ और चल रहे हैं, लेकिन रियलिटी ये होती है कि जिस जगह जो इंसान रहता है वहाँ की खूबसूरती वही जानता है जो एक दूसरे के साथ होता है। तो वो तो बहुत बड़ी खुशी की बातें हैं, वो हम जानते हैं, जो हमारे मोहल्ले हमारे एरिया के लोग रहते हैं वो जानते हैं कि क्या रिश्ता होता है एक दूसरे का। अफवाहें तो बहुत चले, उस पर हमें ध्यान भी नहीं देना है, क्योंकि हम ही एक ऐसे इंसान हैं जो इंसानियत को बेस को मेंटेन करना हमारा फ़र्ज बनता है, वो हम करते हैं। उसी बेस पे हमारे KGN सोशल वेलफेयर एसोसिएशन की तरफ से जो हमारे प्रेसिडेंट कल्याण खान साहब हैं, उनका हमेशा एक सलाह होता है कि बच्चे आप लोग हमारे साथ जुड़े हो तो मकसद एक होता है कि हम इंसान बन के लोगों के साथ खड़ा होना हमारा मकसद है। तो हम उसी बेस पे काम करते हैं। KGN सोशल वेलफेयर एसोसिएशन के हम सचिव हैं इस समय, और मैं शुक्रगुजार हूँ खान साहब का कि मुझे इस लायक समझा, मुझे इस काबिल समझा, जो मुझे इस दिया। तो मैं सबसे बड़ी बात कहना चाहूँगा इस समाज को, इस देश को कि इंसानियत बेस बनाए रखें और ये पूरे दुनिया में एकता बनाए रखें, जिससे इस माहौल से खूबसूरती बढ़े इस देश की और अमन और शांति आए। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।
हमारे चैनल SaifNewsLive पर अपने व्यापार और सेवा से संबंधित विज्ञापन प्रसारण हेतु दिए गए मोबाइल नंबर पर संपर्क करें।